दिल्ली एंसियार में चल रहा किसान आंदुलन दो महीने पूरे करने जा रहा है दिल्ली के रिंग रोड में विशाल टेक्टर रेली निकालने की गोशना की है तो ही किसान कुछ देर में दिल्ली पुलिस को टेक्टर रेली का रूट सौप सकते है किसानों ने दिल्ली पुलिस को जो एक रूट का सुझाब दिया है वो रूट सिंगू संजे गांदी अस्पताल और बवाना है वहीं अगर डिली पुलिस की बात करें तो किसानों को परेट की इजाज़त देने पर डिली पुलिस ने कहा है कि किसानों को सेंटर डिली में ट्रैक्टर परेट की इजाज़त नहीं है सूत्रों के नुसार दिल्ली पुलिस किसानों के दौरा दिये जाने वाले रूट में अपका इंतजार कर रही है इसके बाद किसानों और पुलिस की फाइनल मीटिंग होगी किसानों को टेक्टर परेट के लिए लिखित में रूट देना होगा किसान सेंटरल दिल्ली में टेक्टर परेट नहीं कर सकते गरतन दिवस परेट के बाद ही वो अपनी टेक्टर परेट निकाल सकेंगे वहीं अगर किसानों की बात करें तो पंचाब किसान संगर्स कमेटी के नेता सतनाम सिंग पन्नू ने कहा है कि कई किसान गर्तंत्र दिवस के मौके पर होने वाले टेक्टर रैली में शामिल होने के लिए दिल्ली आ रहा है उन्होंने कहा कि किसान दिल्ली के आउटर रिंग रोड पर टेक्टर रैली निकालेंगे दिल्ली पुलिस इसके लिए अनुमती दे अथवा नहीं वहीं मीडिया से बात करते हुए किसानों के साथ आंदोलन में शामिल योगिंदर यादव ने दावा किया है कि 26 जनवरी को किसान परेट होगी और इसके लिए फाइनल लूट जल्द ही मीडिया को बता दिया जाएगा योगिंदर यादव ने कहा कि गरतंतर दिवस को हम दिल्ली के अंदर जाएंगे उन्होंने कहा कि हमारी दिल्ली पुलिस से रैली के रूट को लेकर बात हुई है योगिंदर यादव ने कहा कि रैली के दोरान किसान दिल्ली में नहीं रुकेगा बलकि जहां से रैली शुरू हुई है वहीं पर बापस आ जाएगा बतादे की भारती किसान यूनियन के नेता राकेश टिकेट ने कहा है कि 26 जनवरी को किसान परेट के दिन उत्तर प्रदेश और उत्तरा खंड के किसान 25,000 टेक्टरों के साथ दिल्ली की सड़कों पर उतरेंगे राकेश टिकेट ने ये भी कहा कि गड़तंतर दिवस के दिन 25,000 ट्रेक्टर रैली में शामिल होंगे इस रैली में पश्चिमी उत्रब्रदेश के अलावा यूपी के दूसरे जिलों के किसान भी शामिल होंगे देश दुनिया के और भी खबरों के लिए देखते रहें दबंदे भारत